नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जिस बिज़नेस के बारे में बात करने वाले हैं वो बहुत ही छोटा सा बिज़नेस है, पर प्रॉफिट बहुत ही बड़ा और बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है इस बिज़नेस में। इस बिज़नेस को आप मैन्युफैक्चरिंग के तौर पर भी स्टार्ट कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो रेडीमेड खरीद के सिर्फ पैक करके इसे आगे बेच के भी इस बिज़नेस को कर सकते हैं। और इसमें अगर इन्वेस्टमेंट और प्रॉफिट की बात करें तो ये हाँ, हम आपको जो है वीडियो में आगे बताएंगे कि कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा और कितना प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा। साथ ही यह भी बताएंगे कि माल आपको कहाँ से ख़रीदना है, किस रेट पे ख़रीदना है, कैसे आपको जो है प्रोडक्ट बनाना है, सारी बातें इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हैं तो फिर कैसे करेंगे, अगर रेडीमेड पैक करना है तो कैसे करेंगे, किन बातों का ध्यान रखेंगे, सारी बातें हम करने वाले हैं। तो दोस्तों, हम जिस बिज़नेस की बात कर रहे हैं सबसे पहले तो उसके बारे में जान लेते हैं कि वो कौन सा बिज़नेस है। तो वो है kapoor का बिज़नेस। कपूर का यूज़ दोस्तों बहुत सारे कामों में किया जाता है, धार्मिक कामों में भी और दूसरे कई कामों में भी, कई जगहों में भी। तो अगर आप देखें तो इस बिज़नेस को अगर आप स्टार्ट करते हैं तो आप अच्छी इनकम कर पाएंगे, क्योंकि ये बिज़नेस जो है पूरे साल चलता है। इसकी मैन्युफैक्चरिंग की सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अगर मैन्युफैक्चरिंग आपको करना है तो इसके लिए क्या चाहिए होगा, किन बातों का ध्यान रखना होगा, कहाँ से रॉ मटेरियल लेना होगा, क्या रॉ मटेरियल लेना होगा, सारा कुछ। तो देखिए, अगर मैन्युफैक्चरिंग करना है तो पहले तो आप ये जान लीजिए कि आपको एक गोदाम चाहिए होगा, या फिर अगर आप घर से करना चाहते हैं तो आप घर से भी कर सकते हैं और इसे पुरुष महिला कोई भी कर सकता है। हाँ, एक चीज़ है कि आपको जो एक बात बतानी है वो ये है कि भाई बिज़नेस को शुरू करने से पहले, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि किसी भी बिज़नेस को शुरू करना है तो पहले उसके बारे में मार्केट रिसर्च करना, आपको जानकारी हासिल करना आपको बहुत ज़रूरी है। तो इसके बारे में भी थोड़ा सा आपको जानकारी हासिल ज़रूर करना है, जैसे कि कितने तरह के कपूर जो है वो मार्केट में मिलते हैं, किस किस रेट पे मिलते हैं, होलसेल में क्या रेट पे बिकता है, आपके एरिया में, आपके शहर में, आपके गांव में कितनी डिमांड है, किस तरह के कपूर की डिमांड है, ये सारी बातें आपको जाननी है। एक बात और ये भी जानना है कि ये भी करना है आपको एक्चुअली कि जब आप रिसर्च कर रहे हैं, जानकारी हासिल कर रहे हैं, उस टाइम पे आप क्या करें कि आप जो है मार्केट से अलग-अलग तरह के कपूर के सैंपल ज़रूर इकट्ठा करें, ख़रीद लें। महंगे से लेकर सस्ते वाले तक हर तरह के कपूर जो हैं वो थोड़ा-थोड़ा आपको ख़रीद के लेके आना है, इकट्ठा करना है और आपको उससे ये जानकारी मिलेगी कि कौन से कपूर की क्वालिटी कैसी है, किस तरह का क्या है, सारा कुछ। अब बात करते हैं कि कपूर के मैन्युफैक्चरिंग के रॉ मटेरियल के तौर पे आपको क्या लगता है। तो देखिए, कपूर पाउडर लगता है, एग्जामिन की ज़रूरत पड़ती है और कपूर बनाने के लिए आपको मशीन की ज़रूरत पड़ती है। इन तीन चीज़ की आपको ज़रूरत पड़ती है। अब मशीन की अगर बात करें तो मशीन जो है वो दो डाई, चार डाई, पाँच डाई, छः डाई, दस डाई, बीस डाई, इस तरह वाली आती है। कई तरह के अलग-अलग मशीन्स आपको देखने को मिलती है मार्केट में। अब शुरुआत में अगर आपको लेना है, मैन्युफैक्चरिंग करना है, तो कितने डाई वाला आपको मशीन लेना चाहिए और उसकी क्या प्राइस है। तो देखिए, कम से कम शुरुआत में अगर आपको मशीन लेके मैन्युफैक्चरिंग कपूर की करनी है तो आप पाँच डाई वाली मशीन खरीदिए। इसकी प्राइस की अगर बात करें तो ये साठ हज़ार तक के अंदर में आपको इजीली मिल जाएगी। ये मशीन आप जो है कहीं से भी वैसे ख़रीद सकते हैं, लेकिन अगर मैं कहूँ तो मेरे हिसाब से आप अपने लोकल मार्केट से ही मशीन को ख़रीदें। आप जो है घर बैठे आप ऑनलाइन किसी किसी के ज़रिए जो है आप मशीन को ना ख़रीदें। आप जहाँ पे रहते हैं, जिस एरिया पे रहते हैं, वहाँ के लोकल मार्केट में, वहाँ के आसपास के मार्केट में आप देखिए कि मशीन कहीं पे अगर मिलती है, और अगर आपको वहाँ पे मिलती है तो पहले आप वहीं से ख़रीदने की कोशिश कीजिए, ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। ऐसे आपको बता दूँ कि पूरे इंडिया में अगर देखा जाए तो दिल्ली में सबसे ज़्यादा सस्ती में ये मशीन्स जो हैं वो आपको मिलती हैं। अच्छी क्वालिटी भी मिलेगी, अच्छा रेट भी मिलेगा। खैर, अब बात करते हैं कि कपूर पाउडर जो रॉ मटेरियल है जिसके ज़रिए जो है ये आपका बनेगा कपूर, तो ये कपूर पाउडर की अगर मार्केट में रेट की बात करें तो देखिए हज़ार रुपये किलो तक में ये मिलता है। एग्जामिन जिसकी मैंने बात की वो डेढ़ सौ से दो सौ रुपये के किलो में आपको मिल जाता है पर किलो। तो ये चीज़ें आपको चाहिए होती हैं। अब बनाने के लिए क्या है कि कम से कम अगर देखें तो कपूर बनाने के लिए आपको कपूर पाउडर की जो है वो साढ़े आठ सौ ग्राम कपूर पाउडर चाहिए, डेढ़ सौ ग्राम एग्जामिन चाहिए, इनको मिक्स करना है, फिर मशीन में डाल के इनकी गोली बनानी है। बहुत ही सिंपल है। और इस तरह से इसकी जो है कपूर की मैन्युफैक्चरिंग आप करके कपूर की गोलियाँ जो है आप बना सकते हैं। पर हम आपको ये कहना चाहते हैं कि अगर आप इस बिज़नेस की शुरुआत कर रहे हैं, आपको कोई नॉलेज नहीं है, कोई ज्ञान नहीं है, कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो आप मैन्युफैक्चरिंग बिल्कुल भी ना करें शुरुआत में। आप क्या करें कि आप रेडीमेड माल खरीद के लाइए, आप उसे अपने गोदाम पे या अपने घर पे आप पैक कीजिए और फिर इसे आगे आप सेल कीजिए। ये आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है कि अगर आप इस बिज़नेस की शुरुआत कर रहे हैं तो आपको पहले कस्टमर, मार्केट, हर चीज़ को समझना है, पकड़ना है, जमना है। तो इसके लिए आपको जो है रेडीमेड माल ख़रीदना है, घर में लाके पैक करना है और आगे इसे सेल कर देना है। ये ज़्यादा आपका बेहतर रहता है। हाँ, ये है कि आप जब माल की ख़रीदारी करते हैं, जाके रेडीमेड कपूर की टैबलेट जो आप मार्केट से जब ख़रीदते हैं, तो आपको ये देखना होगा कि भाई इसकी जो क्वालिटी है वो किस तरह की है, ये क्वालिटी वगैरह आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। अब ये भी बताते हैं कि कितनी क्वांटिटी में आपको ख़रीदना है। अगर रेडीमेड आप माल ख़रीद रहे हैं तो कितनी क्वांटिटी में ख़रीदना है। तो देखिए, आप 25 किलो, 50 किलो, 75 किलो, 100 किलो, जितना ज़्यादा, जितना आपका बजट है, जितना आप ख़रीद सकते हैं, आप ख़रीद के होलसेल में ख़रीद में ख़रीद के लेके आइए। फिर इसे क्या करें कि आप जो है पाँच रुपये, दस रुपये के पैकेट में, बीस रुपये के पैकेट में, पचास वाले पैकेट में, सौ वाले पैकेट में आप इसे पैक कर दीजिए और फिर मार्केट में इसे आप जो है बेच दीजिए। अब मेरी माने तो बिज़नेस की शुरुआत ऐसे करना जो ज़्यादा फ़ायदेमंद है। मैन्युफैक्चरिंग का काम में फिर आप बाद में आ सकते हैं। एक बार आप जो है इस बिज़नेस को रेडीमेड माल खरीद के पैक करके बेचने की शुरुआत कर रहे हैं, उसके बाद आप मार्केट में जम रहे हैं, मार्केट में आपको इस बिज़नेस से जुड़ा हुआ जो नॉलेज है वो आप गेन करते जा रहे हैं। फिर आपको जब लगता है कि हाँ अब आप इसकी मैन्युफैक्चरिंग का जो काम है वो स्टार्ट कर सकते हैं, तो फिर आप इसकी मैन्युफैक्चरिंग भी शुरू कर सकते हैं। लेकिन शुरुआत में जो है आपको मैन्युफैक्चरिंग नहीं करना है मेरे हिसाब से, बाकी आपके हिसाब से आप अगर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ये भी एक चीज़ है कि आपको बताऊँ कि कपूर जो है आपको कई तरह के देखने को मिलते हैं मार्केट में, तो आपको ये जानकारी बहुत अच्छे से हासिल कर लेनी है कि भाई मार्केट में जो है आपको कपूर कितने तरह के होते हैं, इसकी क्वालिटी क्वांट क्वालिटी कितने तरह की होती है, साथ ही वो जो क्वालिटी है कौन सी क्वालिटी किस रेट पे मिलती है, ये सब कुछ आपको जानना ज़रूरी है। डिमांड कितना है इस वक्त आपके एरिया में, आपके शहर में जहाँ भी आप रहते हैं, ये सब कुछ आपको देखना है। उसके बाद जो है आप सोच समझ के आप बाद में इसकी मैन्युफैक्चरिंग भी शुरू कर सकते हैं। अगर बात इन्वेस्टमेंट की करें तो इन्वेस्टमेंट की अगर बात करें तो कम से कम पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार तक के इन जो है इन्वेस्टमेंट में इन्वेस्टमेंट आपको करना पड़ेगा और रेडीमेड माल खरीद के आप पैक करके इसे आगे बेच सकते हैं। बेचना किन को है ये भी थोड़ा जान लेते हैं। तो देखिए, जो पूजा की सामग्री जो दुकानें जो बेचते हैं उनको आप बेचिएगा। उसके बाद सारे जो किराना स्टोर होते हैं उनको भी आप बेचिएगा, क्योंकि सारे किराने स्टोर पे कपूर आपको देखने को मिल जाएगा, वो सभी कपूर रखते हैं। उसके अलावा जो पूजा की सामग्री बेचते हैं वो तो कपूर रखते ही हैं। तो ये तरह ये जो दुकानें हैं जिसको मैंने अभी बताया, इनको टारगेट करना है और इनको अपना माल आपको जो है बेचना है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब ये है कि प्रॉफिट की अगर बात करें कि भाई कितना प्रॉफिट मिलेगा, पच्चीस हज़ार तीस हज़ार दे के आप रेडीमेड माल खरीद के पैक करके आगे आप बेचने की शुरुआत कर रहे हैं बिज़नेस की, तो इसमें प्रॉफिट मार्जिन कितना आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए, एक किलो में आपको सौ से डेढ़ सौ रुपये तक इजीली कमाने का मौका मिल जाएगा। सौ रुपये भी मान के चले तो अगर पूरे दिन में, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं बिकता है, लेकिन हाँ पूरे दिन में आप दस किलो से पंद्रह किलो, पंद्रह या बीस किलो तक जो है इजीली आप बेच सकते हैं। तो अगर बीस किलो भी मान के चलते हैं और सौ रुपये का पर किलो आपको प्रॉफिट होता है, तो इजीली आप जो है दो हज़ार रुपये पर डे आप इस बिज़नेस से कमा सकते हैं। इससे ज़्यादा सेल तो इसका होता नहीं है, लेकिन हाँ इतना आप कमा सकते हैं, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ। हाँ, लेकिन यह है थोड़ी सी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, थोड़ा सा दौड़ भाग आपको करना पड़ेगा। एक बार मार्केट में आपको खुद को जमाने के लिए जो शुरुआत में जो स्ट्रगल करना पड़ता है वो करना पड़ेगा, दौड़ भाग करनी होगी। उसके बाद जो है इसमें आपको अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल अगर देखें तो ये बिज़नेस जो है बहुत ही अच्छा बिज़नेस है और आप जो है इसे फुल फुल टाइम ना सही, आप पार्ट टाइम के तौर पर भी कर सकते हैं। बाद में जब आपको लगता है कि ये बिज़नेस जो है जम रहा है, जमने लगा है, तो आप इसे फुल टाइम भी कर सकते हैं।